अब देखो जी दर कलम लोग शुरू किये थे उप सांसायोजी योगी को का आई उपिये थी नाम तो नाम से पहले ये जान रहे थे कि इनका सुत्र कैसे लिखा जाए इस खंड में हमने समझा था कि पहले धनावेशित भाग लिखते हैं बाद में रिड़ावेशित भाग लिखते हैं अगर संकुल पर धनावेश है तो संकुल पहले लिखा जाता है और काउंटर आयन बाद में लिखा जाता है अगर संकुल पर रिडावेस है तो count का रायन पहले लिखा जाता है और संकुल बाद में लिखा जाता है होता है था यह जी हमने ध्यान दिया उसके बाद अब आते हैं अभी तुकल हमने बस यही दिखा था कि कब संकुल पहले रखा जाता है, कब संकुल बाद में रखा जाता है, तो संकुल पहले कब रखा जाएगा, जब उस पर कैसा आवेश हो, भन आवेश हो, संकुल बाद में कब रखा जाता है, जब उस पर रिड़ा आवेश हो, ठीक है न, अब लेकिन संकुल में भी हमको ध् परता है कुछ जैसे जब किसी संकुल की शुरुवात करते हैं तो सबसे पहले हम केंद्र इधात परमाडु लिखते हैं क्या लिखते हैं केंद्र इधात परमाडु फिर लीगेंड लिखना प्रारम्ब करते हैं अब लीगेंड का भी क्रम होता है पहले कौन सा लिखना है लिखेंड ही एक से अधिक आगया तब अंग्रेजी वर्ड माला का क्रम देखेंगे अर्फात अंग्रेजी वर्ड माला के क्रम जो पहले आएगा उसको पहले लिखेंगे जो बाद में आएगा उसको बाद में लिखेंगे तो यह प्रकाल से इसमें लिखने का क्रम होता है नी चलो नीचे लिखो तो नीचे लिखो तो नीचे एक इंडिकेट पॉंट लिखो जटिल आयन में जटिल आयन में जटिल आयन में सरोप्रथम केंद्री धाग परमाण लिखते हैं सरोप्रथम केंद्री धाग परमाण लिखते हैं उसके पस्चात लीगेंड लिखते हैं सरोप्रथम केंद्री धाग परमाण लिखते हैं उसके पस्चात लीगेंड लिखते हैं हो गया न आगे लिख ले न यदि यदि एक से अधिक प्रकार की लीगेंड आते है तो एक से अधिक प्रकार की लीगेंड एक से अधिक प्रकार की लीगेंड आते है तो एक से अधिक प्रकार की लिगेंड आते हैं तो पहले पहले रिडा वेसित लिगेंड पहले रिडा वेसित लिगेंड फिर उधा तीन लिगेंड फिर उधासीन लिगेंड तथा उसके बाद धना वेसित लिगेंड लिखते हैं तथा उसके बाद धना वेसित लिगेंड लिखते हैं जैसे एक उपसा संयोजी छेत में केंद्रिय धात परमाल सी ओ जैसे एक उपसा संयोजी छेत्र में केंद्रिय धात परमाल सी ओ केंद्रिय धात परमाल सी ओ हो गया तथा तथा दो नह थी दो नह थी कमा दो सी यल माइनस दो सी यल माइनस तथा तथा दो यनो प्लस दो एनो प्लस एनो प्लस रहेगा एन ओ के उपर प्लस हो गया लीगेंड है लीगेंड है हो गया तो तो हो गया इसका सुत्र निम्न प्रकार लिखेंगे अब देख सकते हो कौन कौन था जी केंद्री धात परमाण था कोबाल था ना इसके बाद कौन था एनेस्ट्री था उसके बाद सी और माइन अज़ रहे और उसके बाद एनो प्लस ठीक है ना ये चार चीजे हैं तो इसमें एक ठो केंद्री धात परमाण है बाती लिगेंड है ना तो अब इसका सुत्र कैसे लिखोंके हमने कहा पाले केंद्री धात परमाण लिखेंगे अब इसके बाद लिगेंड लेकिन लिगेंड भी एक से अधिक प्रकार का आ गया है मतलब एक ठो उदासीन है एक पहले, रिड्यावेसी प्रिखेंगे, कैचो था दी जी? दोठो था, फिर उदातिन वाला लिखेंगे, यहाँ पर धनावेसी तवाला लिखेंगे, कैच हो है यहाँ हो गया ना? अब देखो आवेश क्या हो जाएगा जी यहाँ पे कोबाल्ड का 3 प्लस और C-L का 2 माइनस और N-C का 0 और इसका प्लस 2 हो गया तो प्लस 2 माइनस तो कट गया खुट मिला जेश्ट यू पर कितना आवेश आगया प्लस 3 आवेश आगया हो गया अब यहाँ पे कोबाल्ड की हमको पता नहीं सा कितना होता है लेकिन साधारा रुख से कोबाल C-L plus बनाता है इसमें यहाँ प्लस माइनस ठीक है होने को कुछ भी मान सकता है पत्तल जिसना योगीफ होगा उस हिसाब से होगा लेकिन हमने आपे मान लिया इतना तो इसका सुच रुख लूई इस तरह से होगा हो गया ना आगे लिखो यदि एक ही प्रकार के लिगेंड एक ते अधिक बार आ गये ने तो यदि एक ही प्रकार के लिगेंड एक से अधिक आ गये हैं तो एक से अधिक बार मत लिखना है एक से अधिक आ गये हैं तो हो गया तो उन्हें लिखते समय अंग्रेजी वर्ड माला के क्रम में व्यवस्थित करते हैं उन्हें लिखते समय अंग्रेजी वर्ड माला के क्रम में व्यवस्थित करते हैं जैसे याल किसी संकुल में केंद्री धात पर माड़ केंद्री धात पर माड़ एफी तथा लीगेंड हो गया ना तीन सी यन माइनस हो गया ना एक सी यन है ये हैं तीन सी यन माइनस एक सी यन माइनस तथा एक एसो पोर पे तू माइनस है तो है तो इसका सुत्र तो इसका सुत्र अब देखो कौन है जी इसमें केंद्री धात पर माड़ एफी तो सबसे पहले लिखा जाएगा अब जो लीगेंड है एक सी प्रकार के हैं तीनों एक ही प्रकार का मतलब तीनों रिडावेसिक हैं यहां पर तो था कि एक रिडावेसिक था फिर उदासिक था फिर धनावेसिक था क्रम हमने देख लिया लेकिन जब रिडावेसिक तीनों आ गए तब इनके नाम का अंगरी जी वर्ड मारा क्रम देखा जाएगा मतलब C-Y-N का नाम क्या है साइनो स्पेलिंग क्या होती है इसकी C-Y-N-O साइनो निखो चाहिए साइनाइडो निखो तो हो तो की से ही होगा ये क्लोरो क्लोरो C-L-O-R-O और ये सल्फेटो S-U-N-P-S-E-T-O सल्फेटो निखो चाहिए सल्फेट अब इनका क्रम देखो कौन पहले आएगा सीनो में बचाओ साइनो पहले आएगा क्लोरो पहले आएगा क्लोरो क्यों दोनों C से शुरू हुए इसके बाद इसमें इसमें क्या है मतलब फाला अक्षर बराबर हो गया तो दूसरा अक्षर देखो यस पहले आता है वाई बाद में आता है कौन पहले लिखा जाएगा जी C-L उसके बाद लिख दिए फिर C-L लिख देंगे ना कई तो है 3 को और लास्ट में यसा आता है तो इसको लिख देंगे हो गया ना अब देखो कितना आवेस आ जाएगा 2-1 इसका 1-1 इसका 3-3 हो गया और 3-1 इसका कुल मिला के 6- हो गया और यापी कमान लो हमने 3 प्लस कर दिया यहाँ पे 2 प्लस वाला भी कर सकते हो मान लो हमने 3 प्लस किया 6 माइनर और 3 प्लस कितना बचेगा जी माइनर 3 बचेगा यह प्रकार से हो जाएगा तो नोट कर लो जो डिक्सिनरी आती है मीनिंग की वो इसी आधार पर बेवस्पित होती है उसमें अगर कोई सब पोजना जाते हो तो तरीका यही होता है यक्षर मिलाते चले जाओ अपने आप आजाओ ले जन्देशे अब आते हैं एडिम संकुल योगिकों का आई यूपियसी नामकरण संकुल योगिकों का आई यूपियसी नामकरण जो गया अब देखो क्या होगा जी अगर आई यूपियसी नाम लिखना है तो पाले तो हम ध्यान देते हैं इनका सुत्र कैसे लिखा गया था जैसे हमने ये लिखाब के पूर एफ़ी उसके बाद सी न सिक्स ये मानों लिख दिये इनका नाम कैसे लिखा जाएगा तो पहले तो साधारण तरीका जैसे तुम इसका नाम क्या लिखते हो क्या नाम लिखते हो सोडियम क्लोराइट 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 को लिखते नहीं सोडियम क्लोराइट क्यों निखा क्यों क्यों निखा क्योंकि पहले किसका नाम लिखे धनायन का फिर बाद में लिखेंगे और बाद में लिखेंगे पहले भी लिखा जाता है और बाद में लिखा जाता है ये उसके उपर आड़े वाले आवेस पर दिर्मर गरता है अब इसका नाम का ऐसे लिखेंगे पहले इसमें नाम लिखेंगे कि इसका वो टैसी अमका अब इसका जानते ही नहीं नहीं, तो इसका लिख लेते हैं इसके बाद, हो गया ना, उसके बाद इसमें पहले नहीं इसका नहीं जानते हैं लेकिन इसका जानते हैं ख्लोराइन, तो होगा क्या, काउंटराइन का नाम तो हम जान रहें, काउंटराइन का नाम हम जान रहें, साथ जो बड़े पोर्षक के बाहर उसका नाम तो जांगा है ताधार नाम लिखना लेकिन जो बड़े पोर्षक के अंदर है इसका नाम क्या लिखे हैं हमको इसी का नियम यहां के पढ़ना है ठीक है इसका नाम लिखने का सबसे पहला नियम है पहले लिगेंड का नाम लिखन अंग्रेजी वर्ड माला का क्रम देखते हैं लेकिन इनका नाम क्या होता है जैसे हमने आयूपीस्टी नाम कार्बनिक योगिकों का पढ़ा था ना तो वहां पे प्रेफिक्सों का आयूपीस्टी नाम पढ़े थे ख्लोरो उसके बाद तुम्हारा एफिल में पढ़े थे ना आमोनिया लेकिन इसका आयूपीस्टी नाम चाहते हैं एमीन च्छा है एमीन है अपने आप नाम कैसे लिखा जाता है चलो अब लिखो क्या लिखे योगीकों का IUPSC नाम करण तो लिखो इसमें पहले पहली एडिंग IUPSC नाम करण का क्रम IUPSC नाम करण का क्रम IUPSC नाम करण का क्रम लिखो किसी भी संकुल योगीका IUPSC नाम लिखते समय किसी भी संकुल योगी का IUPSC नाम लिखते समय किसी भी संकुल योगीका IUPSC नाम लिखते समय सरोप्रथम सरोप्रथम धनावेशिभाग का नाम लिखते है सरोप्रथम धनावेशिभाग का नाम लिखते है फिर रिड़ावेशित भाग का नाम लिखते हैं फिर रिड़ावेशित भाग का नाम लिखते हैं हो गया ना जैसे जैसे K4-Fe-CN6 K4-Fe-CN6 में K4-Fe-CN6 में हो गया पहले पहले K प्लस K प्लस आयन पहले K प्लस रहेगा न पहले K प्लस आयन फिर उसके बाद फिर उसके बाद बड़े कोश्चक में F-E-E-N-6 के उपर 4- फिर उसके बाद बड़े कोश्चक में F-E-E-E-N-6 के उपर 4- का नाम लिखते है का नाम लिखते है प्लस आयन नीचे इंडिकेट पॉइंट लिखो अब देखो जो अमारा उप्सास है उजी योगिक होगा इसमें एक जटी लायन होगा और एक काउंटर आयन होगा ठीक है ना तो काउंटर आयन है काउंटर आयन का नाम उनके साधार नाम से ही लिखा जाता है जैसे के प्लस का नाम हर जबा पोटैसियम ही होता है ना पोटैसियम आयन तो पोटैसियम ही लिखेंगे C-L- का नाम क्या होता है ख्लोराइल ख्लोराइल ही लिखा जाएगा यसोफूर अगर यहीं पे आ जाता यसोफूर का नाम सल्फेट होता है सल्फेट आयन तो सल्फेटों जो लिखे था यही लिखना हो तो कि लिगेंट है ना वागे तो सलफेट आयन इसका नाम होता है इसलिए सलफेट ही लिख देंगे मैगनीसियम आगया यमजी आगया तो मैगनीसियम ही लिख देंगे तो कहने का मतलब सह आयन के जो नाम होते हैं उनसे साथ हरा नाम से ही लिखे जाते हैं और दूसरी बार सहायन का नाम लिखते समय उसकी संख्या का प्रयूम नहीं करते हैं मतलब यहां के के फोर है तो इसको टेट्रा पोटैसियम मत लिखने रखना ठीक है ना केवल क्या लिखना पोटैसियम क्या लिखोगे पोटैसियम क्यों जी क्योंकि इनकी संख्या तो इनकी उपर आने वाले आवेश से निर्धारी कोई है न तो टेट्रा पोटेसियम बोलने का क्या मतला है हम बोलते हैं न मैगनीसियम ख्लॉराइड बोलते हैं नहीं बोलते हैं तो हमने कहा Magnesium Fluoride तो तुमने कहा YMG पे 2 प्लस और C L पे क्या माइडस इसका दो लिख देते हैं इधर और इसका एक लिख देते हैं इधर तो YMG बन के आगेला और C L के नीचे चला गया दो तो हमको बोलने कि मैंगनीसियूम डाइड हो रहा हैं हैं आचे बोलने रहुनि है क्या है हमने Magnesium Chloride बोला आवेश तो हमको इसको तुरण पता चलगया क्योंकि जैसे हमने Magnesium होला हमको पता चलगया क्या पता चलंगया नी दो clouds बनाता है और chloride हमने बोला तो पता चल गया Cl बनाता है minus उनके आवेश से हमने उनकी संख्या को पता कर लिए कितनी संख्या होगी मिसकर्ट क्या निकलास जो इसके नीचे संख्या आई है वो तो आवेश से आई है ना तो जाम समें संख्या नहीं बोलेंगे फिक है ये चीज़ को ध्यान में रखना मतलब केवल पोटेंसियम लिखेंगे केवल इसको क्या लिखेंगे chloride लिखेंगे इसकी संख्या का प्रयोग नहीं करेंगे तो indicate point कालिबेंस से लिख लो सह आयनों का नाम सह आयनों का नाम उनके साधारन नाम से ही लिखा जाता है सह आयनों का नाम उनके साधारन नाम से ही लिखा जाता है हो गया सामाने तयार सह आयन का नाम लिखने के बाद यसा आयन का नाम लिखते समय सह आयन का नाम लिखते समय सह आयन का नाम लिखते समय उसकी संख्या का प्रयोग नहीं करते हैं या उसकी संख्या नहीं लिखते हैं तो गया ना ये चीज को दिहान दे रखना है अब यहां पर सामान लेता है या हमने क्यों लगाया क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता ऐसा आयन एक से अधी प्रकार के आ जाए जैसे मान लो ये था हमारा ये K2 हो जाए और फिर YMG हो जाए और YF हो जाए और CN6 हो जाए हो गया ना तो静ती CN6 पर 4 माइनस था और इन दोनों पर मिलाकर 4 प्लस रहेगा क्योंकि YMG 2 फ्लस बनाता है वोटेसियम एक फ्लस बनाता है तो अगर हम इसको लिखे potentium magnesium उसके बाद गर उसका नाम लिखे तो अगर हमने केवल potassium magnesium लिख दिया हमको पता नहीं चला ना potassium की संस्या किटनी ते magnesium की संस्या कितनी ती अगर एक रहता तो fixed रहता उसके 네ऻे आ गया है अगर एक रहता के प्लस राता यहां पे और यहां की सिजिए उपर क्या होता है फोर माइनस होता है तो फिक्स राता नहीं है इसके नीचे आगया यह इसके नीचे आगया तो के फोर चला गया तो वैसा तो यहां भी एकी है तो इसके उपर 4- लेकिन किसके नीचे कितना गया कनफर्ब पता चलेगा क्या तुम नहीं पता चलेगा इसलिए जब एक से अधिक प्रकार का तहाँ यह न आ जाएगा सब नाम में प्रयोग करेंगे अ कभी को है कर देखे इजर को नाम को अब डेखेश है इसका नाम हम का IUPAC नाम करण चाल लिखे उप्सा संयोजी शेत्र का IUPAC नाम करण लिखो इसमें उप्सा संयोजी शेत्र का IUPAC नाम करण करते समय उप्सा संयोजी शेत्र का IUPAC नाम लिखते समय पहले लिखेंड का IUPAC नाम उनकी संध्या साइट लिखते हैं लिखेंड का IUPAC नाम उनकी संध्या साइट लिखते हैं लिखेंड का IUPAC नाम उनकी संध्या साहित लिखते हैं फिर उसके बाद केंड्रिय धात परमारू का नाम लिखते हैं केंड्रिय धात परमारू का नाम लिखते हैं केंड्रिय धात परमारू का नाम लिखते हैं तथा उसके बाद कोष्ठक में लिखना है बनाना नहीं लिखना है कोष्ठक में उसकी अक्सी करण संख्या हो गया ना रोमन अंक में लिख देते हैं रोमन अंक में लिख देते हैं हो गया ना जैसे माल लो यहां पे केंड्रिय धात परमारू हुए स्टीयो ना तो इसका नाम तुम लिखोगी कोबार्ट ठीक है उसके बाद पोष्ठक में इसकी अक्सी करण संख्या लिख दोगी जो आज यहां पे कितनी थी एनस्पी का जीरो और चीन सी अगर तीन मायस लजाएगा तो तीन प्लस अठाथ कोबार्ट की अक्सी करण संख्या क्या आने वाली है लगेंग का नाम ऎखऊओगे अरफास यह कि अचे के लिए प्रयूप करते हैं है क्या प्रयुज और ίह द्या और हो आर मिया घ्क्सा और हमोनिया के लिए प्रयूक करते हैं श्रण अञिए बताया एम्मीन और इसके बार कोबार्ट और कोष्ञ क में हर्ड और फिर सीयल का नाम क्या लिख देखेंगे हैं तो अब इसमे क्रम क्या बना हमारा पहले लीगेंड का नाम लिखना है लीगेंड का यूप यसी नाम लिखो उनीचे लिखेंगे सिंगल इंडिकेट पॉइंट कुछ लीगेंड के आईूप यसी नाम और सुत्र निम्न प्रकार हैं हो गया ना पाला नमबर पाला नमबर लिखो अईसे रिडावेसित लीगेंड अईसे रिडावेसित लीगेंड हो गया जिनके नाम के अंत में अईसे रिडावेसित लीगेंड जिनके नाम के अंत में कि अईड़े आएड हिंदी में लिखना आईड परफिर पूर्ट तक में लिखना आईडी ए आईड आईडी ए आइडी में था वो एंग्लिस में है आईड आईडी ए आता है उनका आइड हटा कर उनका आइड हटा कर उनका आइड हटा कर ओ जोड देते हैं ओ लिखना है तो इस्ठक में फिर ओ लिख लेना इंग्लिस में ओ जोड देना है हो गया ना ओ जोड देते हैं हो गया ना जैसे देखो कॉलम बना लो आयन और कोश्ठक में इसका ना और इधर हम देखेंगे आईउपी एसी ना जैसे आता है पहले एप माइनस ना है इसका फ्लोराईड जैसे जी फ्लोराईड अब इसके तमें आईड आया है ना फ्लोर में आईड जुड़ा तो फ्लोराईड हो गया तो इसका आयसे इसी नाम लिस्टे समें इसका आईड हटा के ओ जोड दो फ्लोरो फ्लोर में आईड जुड़ा तो आईड हटा दी कि और फ्लोर बच्चा वो जोड़ देना तो फ्लोरो हो जाएगा क्यों जाएगा जी फ्लोरो एफ हल ओ आर ओ नाम अब सामाने का यूदि एसी नाम इंग्लीज में ही इसके है इसनी इंग्लीज तक भी द्याद में रखना ऐसे ही C-L- का नाम क्या होता है जी Chloride तो इसको लिख देंगे Chloro मतलब C-L-O-R-O फिर V-R के उपर माइनस Bromide इसको करेंगे Bromo ऐसे ही अगर Oxygen की उपर 2- आया तो इसको करते हैं Oxide तो इसका नाम लिखेंगे Oxo क्या लिखेंगे जी Oxo उसके बार लिखो C-L- माइनस आया Čनाम है Sinide तो इसको क्या लिखेंगे D-C-O C-Y N-O Ox- माइनस आया hydroxide इसको क्या रिखेंगे hydroxyl क्या रिखेंगे जी hydroxyl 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 हो गया न लेख लो है अब इसमें आइट्रीन वारा पोड़ दिया है जरूरी नहीं पमजेशीन हो गया बहुत सुप्रूस का भी बना लोगे ना तब और तुम्हारा नाइट्रोजन वाराद कुता है नाइट्राइड नाइट्राइड होता है ना उसका क्या रिखेंगे नाइट्रो या नाइट्राइड हो फर छोगे हो उस्के का भी का भी बना बहुत प्राइड हो फच्वारा ली我在 के वह लगे हो भी बना लागे हो भी बना लाव माने पंश्याट्रोजन अवाराद जजेखेंगे नाइट्रोजन वा दवाराद क्यों जढ हो 1714 पैंट्रोजजन वेख बना लोग्ण इसको लिखनों अप्रिश्ट कोईखिए फिरुट सुष्ट के लिए पुर्च कमेंगे लोगद करना इसको लिखनो का इसको लिखनों पॉपिसर आपकी चेवर देखेंगे प्रिश्टी लिए भी रियान देलो जो आयो पीएति का नया नियम आया है उसके अनुसार जो उने इनको फ्लोरो फ्लोरो ग्रोमो आयवड़ो औक्सो थाइव लिखा नय नय नियम के अनुसार यह कहता है कि कुछ मत अठाओ बस अंत में ओ जोड़ो लॉड़ो फ्लोराइड को ख्लोराइड हो रिख न वहगी लिख सकते हो तुम दूनों भी सकते हो ख्लोरीन दुक, नय नकिने डिख लेना नया नियम के अनुसार इनके नाम से अन्त में क्या जोड़ेते हैं हो जोड़ देते हैं कुछ हटाते में हैं दोनों लिख सकते हो दोनों सही है